अगर आप परवल की ग्रेवी वाली सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं या फिर परवल की सब्ज़ी खाना पसंद नहीं करते हैं तो आज की परवल आलू की इस मसालेदार सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपने इसे एक बार बना के खा लिया तो इसका स्वाद आपकी ज़ुबान से नहीं जाएगा और हर बार आप सब्ज़ी को ऐसे ही बना के खाना पसंद करेंगे।
तो समय को बिना बर्बाद किए चलते हैं आज की सिंपल सी रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। सब्जी बनाने के लिए तेल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल यहाँ पे हमारा अच्छा गर्म हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे कटा हुआ परवल डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने 250 ग्राम परवल लिया है। परवल को मैंने काट के अच्छे से धो लिया है। और कई बार ऐसा होता है ना कि परवल में काफ़ी बीज होता है, तो अगर परवल में बीज है तो उसे आप हटा दें। और परवल को आपको थोड़ा मोटा ही मोटा काटना है, क्योंकि जब हम परवल को फ्राई करेंगे ना तो इसका जो साइज़ है वो पहले से कम हो जाएगा। तो गैस का आंच तेज़ रखें और इसे 3-4 मिनट तक भून लें या इसे तब तक भुनें जब तक ये हल्का सा सुनहरा ना हो जाए। और ये देखिए परवल यहाँ पे हमारा अच्छा सा सुनहरा हो गया है ना। तो बस अब आप क्या करें कि इसे फटाफट से कढ़ाई में से निकाल लें। और निकालने से पहले ये जो तेल वाली छन्नी है इसे कढ़ाई के कॉर्नर पर रोक लें ताकि जितना एक्स्ट्रा तेल है ना वो कढ़ाई में वापस चला जाए। अब हम आलू को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिया है। आलू को जब आप काटें तो थोड़ा सा मोटा मोटा काटें, क्योंकि जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो सिकुड़ के इसका जो अनुपात है वो पहले से अपने साइज़ से कम हो जाता है। अभी बारिश का मौसम चल रहा है और इस मौसम में जब हम आलू की सब्ज़ी बनाते हैं ना, मतलब या फिर किसी सब्ज़ी में जब हम आलू डालते हैं तो तो जो आलू है ना वो बिल्कुल हलवा जैसा हो जाता है, मतलब पूरी तरीके से आलू टूट जाते हैं और सब्ज़ी का जो स्वाद है वो बिल्कुल अच्छा नहीं आता है। तो जब हम आलू को फ्राई करके सब्ज़ी बनाएंगे ना तो सब्ज़ी का स्वाद बहुत अच्छा आएगा और जो आलू हैं वो बिल्कुल टूटेंगे नहीं, हलवा नहीं होगा। तो मीडियम आंच पे आलू को मैंने यहाँ फ्राई कर लिया है। ये हल्का सा सुनहरा होने लगा है ना, तो अब हम इसे फटाफट से तेल में से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे परवल और आलू दोनों अच्छे से फ्राई हो गया है। तो चलते हैं इसके लिए मसाला तैयार करने के लिए। सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में लगभग दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल के हम उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। अगर आप उसी कढ़ाई में बनाना चाहते हैं ना तो क्या करें कि सारा तेल निकाल दें और दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल लें, क्योंकि सरसों के तेल में ना सब्जी का स्वाद ज़्यादा अच्छा आता है, इसलिए आप सरसों तेल का इस्तेमाल करें। जैसे ही तेल गर्म हो जाए गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर दें। यहाँ पे आप एक तेजपत्ता डाल दें, थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, इसी के साथ चार से पाँच लौंग, आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा, आधा छोटा चम्मच सौंफ, आधा छोटा चम्मच राई। अगर राई नहीं है तो सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे आप। जैसे ही तड़का अच्छे से चटकने लगे ना, आप यहाँ पे दो मीडियम आकार का कटा हुआ प्याज डाल दें। गैस का आंच मीडियम कर दें। दो से तीन हरी मिर्ची को इस प्रकार से बीच से काट के डाल दें और प्याज को आप तब तक भुनें जब तक कि प्याज आपकी हल्के से सुनहरी होना शुरू ना हो जाए। प्याज यहाँ पे हल्की सी सुनहरी हो गई है तो अब हम क्या करेंगे, गैस का आंच बिल्कुल धीमा कर देंगे और एक बड़े आकार का कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। एक चम्मच लहसुन का आप पेस्ट डाल दें या मेरी तरह लहसुन को आप दरदरा कूट के डाल दें। मसाले भी हम यहीं पे डाल देंगे तो आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच यहाँ पे आप धनिया पाउडर डाल दें। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें और गैस का आंच बिल्कुल धीमा ही रखें। टमाटर हमारे जल्दी पक जाए इसलिए यहीं पे हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डाल रही हूँ। तो आज की सब्जी को मैं थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ, इसलिए यहाँ पे एक छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर दिया है। अगर आप तीखा नहीं बनाना चाहते हैं तो लाल मिर्ची पाउडर ना डालें। गरम मसाला पाउडर भी आप यहीं पे डाल दें ताकि सभी मसालों का जो फ्लेवर है वो हमारे सब्जी में अच्छे से आ जाए। तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैंने गरम मसाला पाउडर डाला है। मसालों को अब हम क्या करेंगे कि अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मसालों में हमने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है, इसलिए हम इसे बिल्कुल धीमी आंच पे आठ से दस मिनट तक भुनेंगे ताकि मसाले हमारे अच्छे से पक भी जाएं और जले भी ना। तो मसाले जल्दी पक जाएं इसलिए मैंने इसे ढक दिया है यहाँ पे। चाहे तो आप इसे बिना ढके भी पका सकते हैं। और आठ से दस मिनट हो गए हैं तो मसाले को खोल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है, मसाले में से तेल अलग होने लगा है। प्याज टमाटर जो हमने डाला था वो भी अच्छे से पक गए हैं यहाँ पे। सब्जियों को हमने पहले ही फ्राई करके रखा है, इसलिए हम इसमें बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तेल आपको इसमें इतना ही डालना है जितने में हमारे मसाले अच्छे से भुन जाएं। तो अब हम यहाँ पे भुनी हुई सब्जी डाल देंगे और मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस सब्ज़ी की खास बात यह है ना कि इसमें बहुत ज़्यादा मसालों की भी ज़रूरत नहीं होती है, बहुत कम मसालों में ये सब्ज़ी बन के तैयार हो जाती है। और जो हमने मसाले यूज़ किए हैं ये रेगुलर हम यूज़ करते हैं तो ये हमारे घर में होता है, तो बहुत आसानी से हम इस सब्ज़ी को बना पाते हैं। तो अब आप क्या करें कि सब्ज़ी को ढक दें और ढक के छः सात मिनट तक पकने के लिए छोड़ दें ताकि सारे मसालों का जो फ्लेवर है वो सब्ज़ी में अच्छे से आ जाए। सात मिनट हो गए हैं तो अब हम क्या करेंगे कि सब्ज़ी को खोल के चेक कर लेंगे कि आलू अच्छे से पका है कि नहीं, क्योंकि आलू को जब हमने फ्राई किया था ना तो 80% तक आलू पहले ही पक गया था।
तो एक आलू को हम चेक कर लेते तो फोक की सहायता से आलू को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, फोक आलू के अंदर कितनी आसानी से चला जा रहा है, इसका मतलब आलू अच्छे से पक गया है। इन केस अगर आलू आपका नहीं पका है तो ढक के धीमी आंच पे थोड़ी देर उसे आप और पका लें। तो बस लास्ट में हम इसमें ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्तों को डाल के मिक्स कर लेंगे और ये हमारी परवल आलू की सूखी सब्जी बनके तैयार है गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। आप इस सब्जी को रोटी, पराठा, पूड़ी या दाल चावल किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी ये बनके तैयार हुई है। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो। रेसिपी को बनाने में कोई भी समस्या आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूँ। रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग इस स्वाद का आनंद उठा सकें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ Recipe Mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।